हेलो गाइस, मेरा नाम है सार्थक और आप लोग देख रहे हैं modxtech. स्वागत है दोस्तों आप सभी का indian pc setups के एपिसोड नंबर 14 के अंदर। और दोस्तों आज हम लोग देखने वाले हैं कुछ आप ही के भेजे हुए Moti Party PC Setups. तो यार वीडियो बहुत ही ज्यादा कमाल की होने वाली है, तो यार वीडियो को एंड तक देखते रहना। और गाइस अगर आप भी चाहते हो कि आपके सेटअप को यार इस चैनल के ऊपर फीचर करा जाए, आपके भी सेटअप को इस चैनल के ऊपर दिखाया जाए, तो भाई इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को एक और नई वीडियो का लिंक मिलेगा। उसके अंदर मैंने आपको अच्छी तरीके से समझा रखा है कि आप कैसे अपने सेटअप को यार सबमिट कर सकते हो और आप कैसे अपने सेटअप को यार शोकेस करवा सकते हो इस चैनल के ऊपर। सो मेक श्योर कि आप उस वीडियो को जरूर जरूर जाके चेकआउट करें, लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में है उस वीडियो का। और गाइस हमारे चैनल के ऊपर ऐसे gaming और पीसी रिलेटेड कंटेंट के बारे में ही बात करी जाती है, तो अगर आप लोगों का इंटरेस्ट है भाई ऐसी gaming और पीसी रिलेटेड कंटेंट के अंदर, तो भाई क्या कर रहे हो, किस बात की देरी है, जल्दी से दबाओ उस लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को। जैसी मैंने टी शर्ट पहनी है, जैसा मेरा वॉलपेपर है, जैसा मेरा पीसी है, ऐसा भाई लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन होगा, उसे दबाओ। साथ ही में भाई बेल आइकन को जरूर दबा देना ताकि मैं फ्यूचर में जो भी वीडियो डालूंगा मिल जाएगी आप लोगों को स्क्रीनशॉट नोटिफिकेशन। जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहला सेटअप हमको भेजा है गोपाल कृष्ण ने, जो कि उनतीस साल के हैं, एक कंटेंट क्रिएटर हैं जो कि फोटोशॉप वगैरह यूज करते हैं। ये न्यू दिल्ली में रहते हैं और साथ ही में इन्होंने बताया कि ये एस्ट्रोलॉजर है हॉबी से, और साथ में ये दारू की फैक्ट्री में जॉब करते हैं। भाई मजाक नहीं कर रहा, सच में लिख के भेजा है। जैसी सेटअप देखोगे तो भाई देख सकते हो काफी बड़ी सी इन्होंने टेबल के ऊपर अपना सेटअप बना रखा है। हालांकि टेबल इतनी बड़ी थी कि अपना पीसी भी जो है इसके ऊपर रख सकते थे, बट स्टिल इन्होंने जो अपने पीसी को साइड में एक छोटे से स्टूल के ऊपर रखना प्रेफर करा, क्योंकि अगर नीचे रखते तो भाई सारी आरजीबी वगैरह छुप जाती ना। अब इतना महंगा पीसी बनाया तो भाई थोड़ा शो ऑफ भी होना चाहिए, तो इसलिए साइड में इन्होंने रखा हुआ है। अच्छा बात कर लेते हैं इनके पीसी स्पेक्स के बारे में। तो यूज कर रहे हैं एएमडी का Ryzen 9 3900X, जो कि एक 12 कोर 24 थ्रेड का प्रोसेसर है, एकदम खतरनाक प्रोसेसर है। ग्राफिक्स कार्ड ये यूज कर रहे हैं भाई RTX 2080 सुपर। साथ ही में भाई ये रैम यूज कर रहे हैं सोलह जीबी की। मदरबोर्ड है इनके पास गीगाबाइट का X five seventy Aorus Pro WiFi, और टोटल ये काफ़ी सारी हार्ड ड्राइव्स यूज कर रहे हैं, एक वन टेराबाइट की, एक पाँच सौ जीबी की और एक वन टेराबाइट की इनके पास N V M E S S D भी है। साथ ही में भाई ये कैबिनेट यूज कर रहे हैं गीगाबाइट का ऑरस सी थ्री हंड्रेड। पेरिफेरल्स के बारे में बात करें तो भाई ये मॉनिटर यूज कर रहे हैं सोनी ब्राविया बी एक्स थ्री हंड्रेड, जो कि मैं देख सकता हूँ कि एक टेलीविजन है, तो मतलब टीवी को एज अ मॉनिटर ही यूज कर रहे हैं। माउस इनके पास है कोई चिप्ट्रॉनिक्स का अल्फा एक्स, कीबोर्ड है इनके पास टीवीएस गोल्ड, स्पीकर इनके पास आई बॉल के और हेडसेट इनके पास पोर्ट्रॉनिक्स के। अच्छा बात कर लेते हैं हम लोग मेंटेनेंस के बारे में। तो मेंटेनेंस इन्होंने जो है काफी अच्छी खासी मेंटेन कर रखी है अपने पूरे सेटअप के अंदर, कहीं पर भी जो है कुछ भी वायर वगैरह देखने के लिए नहीं मिलती है। तो केबल मैनेजमेंट का जो काम है इन्होंने काफी अच्छा खासा कर रखा है, चाहे मैं बात करूं इनकी डेस्क के ऊपर या फिर इनके पीसी के अंदर। चलो बात करते हैं यार सजेशन के बारे में। तो भाई आ, आप में से काफ़ी सारे लोगों ने नोटिस कर लिया होगा कि भाई हमारे जो है वो 2080 सुपर यूज़ कर रहे हैं, 3900X यूज़ कर रहे हैं, बट स्टिल एक सोनी ब्राविया का एक टीवी, मतलब ये टेन एटी पी सिक्सटी हर्ट्स वाला टीवी है। अब भाई देखो ऐसा है, अ, इतना महंगा हार्डवेयर यूज़ करते कर रहे हो तो मतलब आप डिजर्व करते हो कि आप एक अच्छा मॉनिटर यूज़ करो इसके साथ में। भले ही आप इसके ऊपर gaming नहीं करते, कंटेंट क्रिएटर हो, बट स्टिल एक अच्छे पैनल वाला एक ऐसा मॉनिटर ज़रूर परचेस करना जो कि आपको जो है कलर करेक्शन जैसे काम, जैसे कि आपने बताया आप कंटेंट क्रिएटर हो तो वो कलर करेक्शन के लिए काफ़ी एक अच्छा पैनल होना चाहिए उसका, तो एक बढ़िया सा मॉनिटर यार ज़रूर बाय करना। साथ ही में भाई आपका जो कीबोर्ड है उसको भी देख करके यार मुझे बहुत ही बुरा लगा कि ये क्या T V S gold mechanical keyboard use कर रहे हो। कोई यार एक अच्छा सा एक कीबोर्ड ज़रूर बाय करना मैकेनिकल, जो कि आप इस, अ, सेटअप के साथ में यूज़ कर पाओ एंड मतलब शोभा दे आपके सेटअप को। यार ये सब चीज़ें ना शोभा नहीं देती है जब इतना अच्छा पीसी बनाया होता है तो यार अपने मॉनिटर को और जो आपका कीबोर्ड है इन दोनों को यार ज़रूर से अपग्रेड कर लेना। साथ ही में जो आपने रैम लगाई है वो सोलह जीबी की सिंगल स्टिक लगा रखी है, तो अगर आप आठ आठ गीगाबाइट की दो स्टिक्स लगाते तो ज़्यादा बेहतर रहता, बट अब लगा ही ली है सोलह जीबी की तो अब क्या ही कर सकते हैं। जब इतना महंगा पीसी बनाते हैं तो यार इन सब चीज़ों के ऊपर भी ध्यान डेफिनेटली यार देना चाहिए। आई होप कि आप इन सब चीज़ों को यार ज़रूर से इंप्लीमेंट करोगे। साथ ही में जो आपने अपना पीसी है वो साइड में रखा हुआ है तो आपके पास इतना बजट तो ज़रूर होगा जब इतना महंगा पीसी बना लिया है तो आप एक पाँच छः हज़ार रुपये की कस्टम डेस्क भी बनवा सकते हो। तो एक कस्टम डेस्क ज़रूर बनवा लेना ताकि आपका पीसी वगैरह सब कुछ अच्छी तरीके से एक ही डेस्क के ऊपर आ जाए। So thank you so much यार अपना सेटअप भेजने के लिए। अच्छा गाइस, आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों के साथ में एक एप्लीकेशन को शेयर करना चाहता हूँ जो कि मेरे को मिली है एंड मैं आपके साथ भी शेयर करना चाहता हूँ। वो है My11Circle. बेसिकली ये फैंटेसी क्रिकेट की तरह ही है, जैसे कि 22 प्लेयर की यार दो टीम होती है तो आप अपनी खुद की यार एक 11 प्लेयर की टीम बना सकते हो एंड आपस में जो है चैलेंज कर सकते हो। एंड इसके अंदर जो है इंडियन टी ट्वेंटी लीग चल रही है and champions like Sourav Ganguly, Watson and Rashid, इन सब चैंपियंस को जो है आप चैलेंज कर सकते हो और टू एक्स तक जो है कैश जीत सकते हो। And no need to worry about payment, जो भी आपका जीता हुआ अमाउंट होगा आप उसको बहुत ही इजीली जो है अपने बैंक अकाउंट के अंदर विड्रॉ भी कर सकते हो। और साथ ही में जो आपको 1500 का बोनस भी मिलेगा on your first deposit. And जो लोग मेरी लिंक से जाकर के डाउनलोड करेंगे एंड ज्वाइन करेंगे उनको मिलेगा भाई 20% का cashback, जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रखी है। तो भाई जाओ खेलो और मजे करो, लिंक मिल जाएगी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन के अंदर। अगला सेटअप हमको भेजा राजेश ने, जो कि 28 साल के हैं और ये बैंगलोर में रहने वाले हैं और ये एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं। जैसे इनका सेटअप देखते हैं तो भाई कितनी अच्छी वाइब्स आती है, मतलब एकदम व्हाइट टेबल के ऊपर इन्होंने बहुत ही प्यारा सेटअप सच में बना रखा है। एंड स्पेशली जो इनका मॉनिटर है उसकी बेजल्स इतनी पतली पतली सी, मतलब मॉनिटर भी यार काफी अच्छा लग रहा है देखने में, है ना। तो मतलब ओवरऑल जो इनका पूरा सेटअप है वो लुक्स वाइज तो यार बहुत ही अमेजिंग लग रहा है, एस्थेटिक्स वाइज काफी अच्छा लग रहा है और मतलब काफी एलिगेंट एक मिनिमल लुक आता है इनके सेटअप से निकल करके। चलिए बात कर लेते हैं इनके पीसी स्पेक्स के बारे में। तो प्रोसेसर यूज कर रहे हैं Ryzen 5 3600X, RAM use कर रहे हैं टोटल सिक्सटीन जीबी, आठ आठ गीगाबाइट की दो स्टिक्स जो कि आती है जी स्किल की तरफ से थर्टी सिक्स हंड्रेड मेगाहर्ट्ज की। मदरबोर्ड यूज कर रहे हैं एमएसआई का X five seventy, graphics card है इनके पास गीगाबाइट का R T X twenty seventy super. S S D use कर रहे हैं दो टीबी की और हार्ड ड्राइव यूज नहीं कर रहे हैं। साथ ही में जो इनके पास केबिनेट है वो है कूलर मास्टर का एम बी फाइव इलेवन। पेरिफेरल्स के लिए क्या क्या यूज कर रहे हैं तो मैं आपको बता देता हूँ। ये मॉनिटर यूज कर रहे हैं एसूस का V G two five eight Q R जो कि एक gaming मॉनिटर है ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव इंचेस का।
फुल एच डी पैनल है, 0.5 मिली सेकेंड्स का रिस्पॉन्स टाइम है और 165 हर्ट्ज का इसका रिफ्रेश रेट है। साथ में भाई ये जी सिंक कंपैटिबल मॉनिटर, मतलब काफी तगड़ा gaming मॉनिटर है इनके पास। और ये कीबोर्ड यूज कर रहे हैं जेब्रोनिक्स का, कोई सस्ता वाला, एकदम सस्ता वाला, मतलब बहुत ही सस्ता वाला कीबोर्ड। माउस यूज कर रहे हैं लॉजिटेक का बी वन हंड्रेड हेडसेट इनके पास, जेबीएल के क्वांटम 200 स्पीकर इनके पास है नहीं। और इन्होंने बताया कि अपने पीसी को यूज करते हैं gaming करने के लिए, ये इसके ऊपर जो C S Go, G T A 5 और भी इस तरीके के काफी सारे गेम्स जो है इसके ऊपर खेलते हैं। बात करें हम लोग मेंटेनेंस के बारे में, तो इन्होंने अपने सेटअप को जो है बहुत ही अच्छी तरीके से मेंटेन कर रखा है। केबल मैनेजमेंट का काम अक्रॉस दी सेटअप, भले पीसी के अंदर बात करूं या डेस्क के ऊपर बात करूं, बहुत ही अमेजिंग कर रखा है। बिल्कुल भी आपको जो है केबल्स वगैरह देखने के लिए नहीं मिलेगी। ओवरऑल जो इनका सेटअप है वो बहुत ही ज्यादा नीट एंड क्लीन लगता है देखने में, जो कि काफी अच्छी बात है। अब देखो यार, मैं जो आपको सजेशन देने वाला हूं वो तो <laughs> सबने गेस कर ही लिया होगा यार। जो कीबोर्ड माउस यूज कर रहे हो ना, मुझे उसको देख के खुद शर्म आ गई कि भाई क्या यूज कर रहे हो इतने तगड़े पीसी के साथ में। जेब्रोनिक्स का दो सौ रुपए वाला कीबोर्ड यूज कर रहे हो भाई तुम। भाई यार इतना महंगा पीसी बनाया तो यार ये क्या दो सौ रुपए वाला एकदम मेम्ब्रेन वाला घटिया सा कीबोर्ड यूज कर रहे हो जेब्रोनिक्स का। साथ ही में आप गेम्स खेलते हो, सी एस गो जैसे गेम्स खेलते हो, तो यार एक अच्छा सा मैकेनिकल वाला gaming कीबोर्ड ले लो यार, जब इतना महंगा पीसी बनाया है तो प्लीज। और इतना तगड़ा मॉनिटर भी लिया है भाई साथ में 165 हर्ट्ज का जी सिंक कंपैटिबल, इतना पैसा लगाया है तो यार एक कीबोर्ड भी ले लेना, है ना। हो सकता है कि आपके पास आ, अपने सारे पैसे भी फिलहाल ये सब मॉनिटर वॉनिटर और पीसी वगैरह बनाने में लगा दिए, अभी आप एक बहुत महंगा वाला एक अच्छा कीबोर्ड लेने के मूड में हो, तो अगर ऐसा कुछ कर रहे हो तो भाई अच्छी बात है, एक बढ़िया सा कीबोर्ड लेना, ठीक है। और साथ ही में जो आपका माउस है इसको भी यार जरूर से अपग्रेड कर लेना। एक gaming माउस और कीबोर्ड की आपको सख्त से सख्त जरूरत है। तो बस यार यही सजेशन था मेरी तरफ से। बाकी भाई आपको जो पूरा सेटअप है बहुत ही ज्यादा नीट एंड क्लीन है और बहुत ही प्यारा लग रहा है देखने में। So thank you so much अपना सेटअप भेजने के लिए। अब अगला सेटअप हमको भेजा है ओम उमेश ने, जो कि 18 साल के हैं, महाराष्ट्र में रहते हैं, ये एक स्टूडेंट है। अब भाई इनके सेटअप को जैसे ही मैंने देखा, मतलब यार मजा ही आ गया, क्या कमाल सेटअप हमारे भाई ने बना रखा है। डुअल मॉनिटर सेटअप बना रखा है हमारे भाई ने, साथ ही में जो इनका पीसी है, जो इनका बैकग्राउंड है और जो मतलब पूरा अक्रॉस जो इनका पूरा सेटअप है, कमाल काम कर रखा है यार, मतलब बस मैं क्या ही बोलूं। एस्थेटिक्स वाइज भाई ने जो है वो बहुत ज्यादा ध्यान दिया है अपने पूरे सेटअप के अंदर, मतलब लुक्स वाइज तो भाई ने जो है कहीं पर भी कमी नहीं छोड़ी है। साथ में भाई देख सकते हो जो इनकी अलमीरा है, जो इनकी डेस्क है, जो इनके रूम का डोर है, पैटर्न बिल्कुल सेम है। तो भाई देखने में जो अक्रॉस पूरा जो फील आती है ना वो काफी ज्यादा यार तगड़ी आती है। अब सीधा बात करते हैं हम लोग इनकी पीसी स्पेक्स के बारे में। तो प्रोसेसर यूज कर रहे हैं एएमडी की तरफ से Ryzen 7 3700X, कूलर यूज कर रहे हैं डीप कूल का L two forty, RAM use कर रहे हैं एडेटा की टोटल दो स्टिक्स आठ आठ गीगाबाइट की, जो कि थर्टी सिक्स हंड्रेड मेगाहर्ट्ज के ऊपर क्लॉक्ड है। मदरबोर्ड यूज कर रहे हैं गीगाबाइट का B four fifty Aorus pro WiFi, graphics card है इनके पास गैलेक्स का आर टी एक्स ट्वेंटी सिक्सटी। साथ ही में ये एस एस डी यूज कर रहे हैं जो कि क्रूशियल की M dot two N V M E पाँच सौ जी बी की एस एस डी।
साथ ही में इनके पास हार्ड ड्राइव है वन टेराबाइट की, जो कि 7200 आरपीएम वाली है, और केबिनेट इनके पास कूलर मास्टर की टीडी 500। पेरिफेरल्स के बारे में बात करें तो भाई एक डुअल मॉनिटर सेटअप यहाँ पर यूज कर रहे हैं। तो जो ये मॉनिटर यूज कर रहे हैं वो है एलजी का 24 एम के सिक्स हंड्रेड, जो कि 24 इंचेस का full H D I P S panel वाला मॉनिटर है, जो कि 60 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में आता है। कीबोर्ड ये यूज कर रहे हैं कूलर मास्टर का एम एस वन वन जीरो, साथ में भाई ये माउस भी यूज कर रहे हैं जो कि इसी कॉम्बो के साथ में आ जाता है। और हेडसेट और स्पीकर ये ब्लॉपंक्ट के यूज कर रहे हैं, पता नहीं इसे कैसे प्रोनाउंस करते हैं मुझे नहीं पता। और ये, अ, माउस पैड यूज कर रहे हैं जो कि आता है टाइजम की तरफ से। अब इन्होंने बताया कि अपने पीसी को जो है मेनली यूज करते हैं फोटोशॉप करने के लिए, वीडियो एडिटिंग के लिए, साथ में रेंडरिंग के लिए, और ये जो है फ्री टाइम के अंदर कभी-कभी जो है gaming भी कर लेते हैं। तो इसलिए हो सकता है कि ये हाई रिफ्रेश रेट वाले जो मॉनिटर्स हैं उनके साथ में नहीं गए, उसकी जगह इन्होंने जो है एक ऐसे मॉनिटर चूज करें जो कि इनको काफ़ी अच्छे खासे एक्यूरेट कलर्स दें एंड अच्छी खासी जो इनको वीडियो एडिटिंग इसके ऊपर करा के दें, जो कि काफ़ी सही चीज़ है। बात करें हम लोग मेंटेनेंस के बारे में तो उन्होंने पूरे सेटअप के अंदर जो केबल मैनेजमेंट का काम कर रखा है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा कर रखा है। सच में आपको बिल्कुल भी कोई भी रैंडम ऐसे वायर वगैरह देखने के लिए नहीं मिलती है, एकदम बहुत अच्छी तरीके से उन्होंने जो केबल्स को मैनेज कर रखा है, तो इसके अंदर उन्होंने काफी बढ़िया काम करा है। साथ में जो इनका पूरा सेटअप है वो बहुत ही ज्यादा नीट एंड क्लीन है, बहुत अच्छी तरीके से उन्होंने जो पूरा मेंटेन कर रखा है। ओम भाई आपके सेटअप को देख करके यार साफ साफ पता चल जाता है कि आपने कितने डेडिकेशन के साथ में जो अपना पूरा सेटअप जो है वो बिल्ड करा है। बहुत सारे लोग के पास यार पैसा भी होता है, लेकिन वो फिर भी यार जो इतना अच्छा सेटअप नहीं बनाते हैं, वो एस्थेटिक्स के ऊपर इतना ध्यान नहीं देते हैं, साथ ही में वो डेडिकेशन नहीं दिखा पाते अपने सेटअप के अंदर कि वो एक ऐसा सेटअप यार बना पाए। बट आपने यार ऐसा सेटअप बनाया, वो मेरे को यार काफी ज्यादा एक अच्छी बात लगी। मैंने लिटरली ऐसे ऐसे सेटअप्स देखे हैं जो लोग thirty nine fifty X and साथ में ट्वेंटी एटी टी I use करते हैं एंड वो इतना कचरा सेटअप बनाते हैं कि बस मैं आपको क्या ही बताऊं, एस्थेटिक्स वाइज वो एकदम कचरा होते हैं। लेकिन मतलब ओम उमेश भाई ने जो काम करा है ना अपने सेटअप के अंदर, उसको देख करके साफ साफ पता चल जाता है कि कितने डेडिकेशन के साथ में उन्होंने अपने सेटअप को बनाया है, जो कि काफी अच्छी बात है। और जैसे कि उन्होंने बताया कि ये फोटोशॉप, वीडियो एडिटिंग वगैरह ये सब काम करते हैं, तो देख सकते हो कि उन्होंने अपने सेटअप में ऊपर की साइड अपने कैमरा एंड लेंसेज को भी रखा हुआ है, जो कि काफी अच्छे लग रहे हैं देखने में, एंड इनके पास जो है काफी अच्छी खासी कलेक्शन भी है। अब बात करें हम लोग सजेशन के बारे में, तो सजेशन यार मैं कुछ भी नहीं देना चाहता, काफी कमाल का सेटअप बना रखा है, स-, अ, कुछ भी अपग्रेड वगैरह करने की जरूरत नहीं है, बहुत ही बैलेंस्ड आउट सेटअप आपने बना रखा है एंड सारे काम जो भी आपके करने होंगे आराम से करवा देता होगा एंड लिटरली लुक्स वाइज भी जो आपका पूरा सेटअप है बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। So thank you so much Om अपना सेटअप भेजने के लिए। तो आई होप वीडियो आपको काफी ज्यादा पसंद आई होगी, पसंद आई हो तो वीडियो को यार अभी के भी लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर लो मैं चैनल को अभी तक नहीं कराए तो। मैं मिलूंगा आप लोगों से एक और नए वीडियो के अंदर, तब तक के लिए यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।